अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका ट्यूटर शामून बशीर और मैं आपको पढ़ाऊंगा फर्स्ट ईयर mathematics. तो स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है trigonometric functions of any angle, और इसके साथ साथ आज हम फंडामेंटल आइडेंटिटीज़ और इन फंडामेंटल आइडेंटिटीज़ के प्रूफ्स के बारे में सीखेंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स, हम चलते हैं वाइट बोर्ड की तरफ।
तो चलिए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं हम अपना नेक्स्ट लेक्चर। और स्टूडेंट्स हमने जो Trigonometric functions पढ़े हैं, छः Trigonometric functions पढ़े हैं, साइन थीटा, कॉस थीटा और टेंजेंट थीटा। और इसमें हमने जब इन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़ को देखा था स्टूडेंट्स, हमने ये देखा था कि हमारी ये जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़ हैं ये थीटा angle पे डिपेंड करती हैं। सो ट्राई angle का जो साइज़ है, साइज़ पे या साइड्स के जो लेंथ्स हैं उन पे हमारी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़ जो हैं वो डिपेंड नहीं करती। सो, हमारा जो टॉपिक है वो है trigonometric functions of any angle. मतलब हमारे पास कोई भी angle है तो उस पे हमारी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस जो हैं वो क्या बनेंगे या हम उनको किस तरह से डिफाइन करेंगे। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स हम इसके लिए एक डायग्राम ड्रॉ करेंगे। तो स्टूडेंट्स ये हमने प्लेन में एक राइट ट्राई angle ड्रॉ की है। तो स्टूडेंट्स हमारे पास यहाँ पे जो angle थीटा है, angle थीटा जो है वो हमारे पास है एक्स ओ पी। सो ये हमारा angle जो है वो इसको हम कंसीडर करते हैं थीटा रेडियंस के इक्वल। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट अगर हम देखें कि हमारे पास जो angle की टर्मिनल साइड है वो ओ पी है और प्लेन में हमारे पास ये जो P पॉइंट है, P पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो हमारे पास हैं x और y। सो स्टूडेंट्स हमारे पास जो स्मॉल x है वो x एक्सिस के अलोंग जो हमारे पास ट्राई angle है उसकी जो बेस है उसका डिस्टेंस है, और हमारे पास जो y कोऑर्डिनेट हमारे पास ये जो डॉटेड लाइन है इसमें ये जो y और ये हमारा जो है वो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है। तो स्टूडेंट्स अगर हमारे पास बेस गिवन हो जो कि x की वैल्यू है और अगर हमारे पास परपेंडिकुलर गिवन हो तो स्टूडेंट्स हम पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करके हम जो हाइपोटेनस है ये डिस्टेंस भी फाइंड आउट कर सकते हैं जिसको हमने r से रिप्रेजेंट किया है। तो स्टूडेंट्स अगर हम पाइथागोरस थ्योरम को यहाँ पे यूज़ करें तो पाइथागोरस थ्योरम हमारे पास है h square is equals to b square plus p square, hypotenuse square is equals to base square plus perpendicular square. तो अगर इसमें हम अपनी वैल्यूज़ को सब्स्टिट्यूट करें तो h जो है वो हम हमारे पास r है तो ये बनेगा r स्क्वायर बेस हमारे पास x है, x स्क्वायर, और जो परपेंडिकुलर है वो हमारे पास है y स्क्वायर। सो हमारे पास जो रिलेशन बना वो है r square is equals to x square plus y square. तो नेक्स्ट स्टूडेंट्स, अगर हम r फाइंड आउट करना चाहते हैं तो हम दोनों साइड पे स्क्वायर रूट लेंगे। तो ये हमारे पास जो रिलेशन है r square is equals to x square plus y square. So चलिए स्टूडेंट्स, हम दोनों साइड पे हम स्क्वायर रूट लेते हैं तो हमारे पास जो रिलेशन बनेगा वो बनेगा स्क्वायर जो है वो हमारा स्क्वायर रूट से कैंसिल आउट होगा, तो ये हमारे पास आएगा r is equals to square root x square plus y square. तो स्टूडेंट्स, अगर हमें किसी जगह पे r फाइंड आउट करने के लिए आएगा तो हम इस फार्मूला को यूज़ कर सकते हैं square root x square plus y square. और जो r है वो हमारा ओरिजिन से जो P पॉइंट तक का डिस्टेंस है उसको रिप्रेजेंट करता है। नेक्स्ट स्टूडेंट्स, हम अपने जो गिवन थीटा के अकॉर्डिंग जो हमारी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज हैं हम उन्हें डिफाइन करते हैं। हम अपनी आसानी के लिए स्टूडेंट्स एक दफ़ा जो साइड्स हैं हमारे पास उनके हम नाम लिखते हैं। हमारे पास जो गिवन ट्राइंगल है, गिवन ट्राइंगल में हमारे पास जो बेस है वो स्मॉल एक्स के इक्वल है, जो परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर जो है वो हमारा है स्मॉल वाई के इक्वल, और स्टूडेंट जो हमारे पास हाइपोटेनस है वो हमारा स्मॉल आर के इक्वल है। सो, हम जो प्रीवियस लेक्चर में हमने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज़ के जो फार्मूलाज को डिफाइन किया था उनके अकॉर्डिंग जो हमारे पास साइन थीटा है, साइन थीटा हमारे पास था पी ओवर एच के इक्वल। सो हमारे पास अगर हम इन साइड्स को देखें तो हमारे पास जो परपेंडिकुलर या जो पी की वैल्यू है वो है स्मॉल वाई, और जो हमारे पास हाइपोटेनस है वो है स्मॉल आर। सो जो हमारे पास साइन थीटा रेशो बनी वो है वाई ओवर आर के इक्वल। सो स्टूडेंट्स, हमारे पास जो साइन थीटा है, साइन थीटा का जो हमारे पास रेसिप्रोकल था वो कोसीकन थीटा है। सो हमारे पास जो कोसीकन थीटा है फिर उसका जो फॉर्मूला है वो बनेगा हमारे पास वाई ओवर आर का रेसिप्रोकल, जो कि हमारे पास बनेगा आर ओवर वाई। तो स्टूडेंट्स, इसमें जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमारा जो वाई है वो ज़ीरो के इक्वल नहीं हो सकता, क्योंकि स्टूडेंट्स वाई डिनोमिनेटर में है और डिनोमिनेटर में अगर ज़ीरो आएगा तो ये हमारे पास अनडिफाइंड रेशो हो जाएगी। नेक्स्ट स्टूडेंट्स, हम देखते हैं साइन थीटा के बाद हमारे पास जो रेशो है वो है कॉस थीटा।
और कॉस थीटा का जो हमारे पास फॉर्मूला था वो था बेस ओवर हाइपोटेनस या बी ओवर एच। और स्टूडेंट्स हमारे पास यहाँ पे जो बी है वो है स्मॉल एक्स और जो एच है या जो हाइपोटेनस है वो है स्मॉल आर। सो ये हमारे पास बना cos theta is equals to x over r. और जो कॉस थीटा का हमारे पास रेसिप्रोकल था, कॉस थीटा का रेसिप्रोकल था सीकेंट थीटा। सो हमारे पास जो सीकेंट थीटा है, सीकेंट थीटा का हमारे पास फॉर्मूला बनेगा एक्स ओवर आर का रेसिप्रोकल जो कि बनेगा आर ओवर एक्स। और स्टूडेंट्स इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो हमारे पास जो एक्स है वो ज़ीरो नहीं हो सकता, क्योंकि एक्स अगर ज़ीरो होगा तो डिनोमिनेटर में हमारे पास ज़ीरो आएगा और ज़ीरो पे हमारी ये जो रेशो है वो अनडिफाइंड हो जाएगी। So x can not be equal to zero. Last पे स्टूडेंट्स हम टेंजेंट थीटा को डिफाइन करेंगे। सो हमारे पास जो टेंजेंट थीटा है, टेंजेंट थीटा का फॉर्मूला हमारे पास था परपेंडिकुलर ओवर बेस, और यहाँ पे हमारे पास जो परपेंडिकुलर है वो y के इक्वल है और हमारे पास जो बेस है वो स्मॉल एक्स के इक्वल है। सो हमारे पास ये बनेगा tangent theta is equals to y over x. और स्टूडेंट्स इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ हम याद रखेंगे कि हमारा ये जो x है ज़ीरो नहीं होगा, क्योंकि x अगर ज़ीरो होगा सो उससे हमारी ये जो रेशो है वो अनडिफाइंड होगी। नेक्स्ट स्टूडेंट्स हमारे पास टेंजेंट का जो रेसिप्रोकल है वो है कोटेंजेंट थीटा। सो हमारे पास जो कॉट थीटा है वो बनेगा y ओवर एक्स का रेसिप्रोकल जो कि हमारे पास है x ओवर वाई। और स्टूडेंट्स इसमें हमारे पास जो इम्पोर्टेंट चीज़ है याद रखने के लिए कि हमारे पास जो y है वो ज़ीरो नहीं हो सकता, क्योंकि y के ज़ीरो होने से जो हमारी ये रेशो है वो अनडिफाइंड हो जाएगी। तो स्टूडेंट्स इसमें जो हमारे लिए इम्पॉर्टेंट चीज़ याद रखने के लिए कि हमारा, हमारी ये जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज़ हैं ये पॉइंट P की पोजीशन पर डिपेंड नहीं करता। P आपका चाहे फर्स्ट क्वाड्रेंट में है या सेकंड में है, थर्ड में है या फोर्थ में है। सो P की पोजीशन पे हमारी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज डिपेंड नहीं करती। सो हमारा, हम जो थीटा है, थीटा कोई भी angle स्टूडेंट्स हम ले सकते हैं। तो ये जो हमने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज को डिफाइन किया है ये हमारी trigonometric ratios of any angle है कि हम angle कोई भी ले सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट टॉपिक।
तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट टॉपिक है हमारा फंडामेंटल आइडेंटिटीज़ और हमारे पास स्टूडेंट्स तीन फंडामेंटल आइडेंटिटीज़ हैं। उनमें से जो हमारे पास सबसे फर्स्ट वाली है वो है sine square theta plus cos square theta is equals to one और जो हमारे पास सेकंड वन है वो है one plus tangent square theta is equals to secant square theta और जो थर्ड वन है वो है one plus cotangent square theta is equals to cosecant square theta. तो स्टूडेंट्स अगर हम यहाँ पे रियल नंबर्स में से कोई भी रियल नंबर लें और उस नंबर को हम यहाँ पे सब्सिट्यूट करें तो हमारी ये जो फंडामेंटल आइडेंटिटीज़ हैं वो उसको सेटिस्फाई करेंगी। तो स्टूडेंट्स इनके प्रूफ के लिए सबसे पहले हम एक राइट angle ट्राइंगल ड्रॉ करेंगे। तो ये स्टूडेंट्स हमने एक A B C right angle triangle draw की है और जो हमारे पास सी वर्टेक्स है, सी वर्टेक्स पे हमारे पास 90 डिग्री angle है। तो 90 डिग्री angle के जो ऑपोजिट साइड है वो स्मॉल सी है, ये हमारे पास हाइपोटेनस है। और बी के ऑपोजिट साइड जो स्मॉल बी है वो हमारे पास बेस है और ए के ऑपोजिट साइड जो हमारे पास स्मॉल ए वो है हमारा परपेंडिकुलर। सो स्टूडेंट्स इन आइडेंटिटीज़ के प्रूफ के लिए जो है वो हम पाइथागोरस थ्योरम की हेल्प लेंगे। तो हमारे पास जो पाइथागोरस थ्योरम है, h square is equals to b square plus p square. तो hypotenuse square is equals to base square plus perpendicular square. तो स्टूडेंट्स अगर हम इन साइड्स के ट्राइंगल की जो साइड्स के जो हमने नाम रखे हैं उसके अकॉर्डिंग हमारा ये फॉर्मूला बनेगा। एच हमारा है c, so c square is equals to b square plus a square. तो स्टूडेंट्स हम इस फॉर्मूला को कुछ इस तरह से भी लिख सकते हैं, a square plus b square is equals to C square. तो चलिए स्टूडेंट्स हम स्टार्ट करते हैं हमारी फंडामेंटल आइडेंटिटीज़ के प्रूफ्स। तो उसके लिए हम वन बाय वन प्रूफ करेंगे। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स हमारा ये जो रिज़ल्ट है, इस रिज़ल्ट को हम नंबर वन नाम दे देते हैं। इस रिज़ल्ट को हम डिवाइड करेंगे सी स्क्वायर के साथ। So dividing both sides with C square. तो स्टूडेंट्स C स्क्वायर से जब हम डिवाइड करेंगे दोनों साइड्स को तो ये हमारे पास बनेगा A square plus B square is equals to C square. So हमने डिवाइड करना है C स्क्वायर के साथ, सो ये हमारे पास बनेगा A square divided by C square, B square divided by C square, और जो हमारे पास राइट साइड है C square divided by C square. So students अगर हम देखें तो हमारे पास जो राइट साइड है उसमें C square over C square है, ये हमारे पास कैंसिल आउट हो जाएगा, ये हमारे पास वन आएगा। और जो लेफ्ट साइड है इसको हम लिख सकते हैं ए ओवर सी, और चूँकि दोनों वैल्यूज़ पे स्क्वायर है तो इसको हम लिखेंगे ए ओवर सी का स्क्वायर प्लस नेक्स्ट टर्म हमारे पास है बी ओवर सी, तो इसको हम लिखेंगे B over C whole square. और स्टूडेंट्स हमारे पास जो राइट साइड है वो है हमारे पास ए। तो स्टूडेंट्स अगर हम ए और सी को देखें तो हमने अपने लेक्चर में सीखा था कि हमारे पास जो ए और सी साइड्स की रेशो है वो हमारे पास जो Trigonometric functions हैं उनमें से ये हमारे पास बनता है साइन थीटा के इक्वल। सो इसको हम लिखेंगे sine theta whole square plus, और स्टूडेंट्स हमारे पास जो बी और सी की रेशो थी, बी ओवर सी जो था वो था हमारे पास कॉस थीटा, सो इसको हम लिखेंगे cos theta whole square equals to one. So इस स्क्वायर को स्टूडेंट्स हम इस तरह से लिख सकते हैं साइन और square theta plus cos square theta equals to one. So students ये जो हमारी फर्स्ट फंडामेंटल आइडेंटिटी है ये हमने उसका प्रूफ कर लिया। चलिए स्टूडेंट्स हम नेक्स्ट आइडेंटिटी के प्रूफ की तरफ चलते हैं और उसके लिए हम दोबारा से पिक करेंगे अपने फर्स्ट रिलेशन को जो हमारे पास था A square plus B square equals to C square. Students पहले हमने अपनी इस इक्वेशन को डिवाइड किया था C स्क्वायर के साथ, अब हम इस इक्वेशन को डिवाइड करते हैं बी स्क्वायर के साथ। So dividing both sides with B square. So चलिए स्टूडेंट्स हम अपनी जो दोनों साइड्स हैं उसको बी स्क्वायर के साथ डिवाइड करेंगे तो ये हमारे पास बनेगा A square over B square plus B square over B square equals to C square over B square. तो स्टूडेंट्स अगर हम लेफ़्ट साइड की सेकंड टर्म को देखें तो इसमें हमारे पास है B square over B square, ये हमारे पास कैंसिल आउट हो जाएगा तो यहाँ पे हमारे पास वन बचेगा। सो फर्स्ट जो हमारे पास टर्म है उसमें दोनों टर्म्स पे स्क्वायर है, सो ये हमारे पास बनेगा A over B whole square plus next term हमारे पास दोनों सेम टर्म्स थी वो कैंसिल आउट हो गई तो ये हमारे पास आएगा वन। और जो राइट साइड है, राइट साइड हमारे पास बनेगी C over B whole square. तो स्टूडेंट्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज में से हमारे पास जो ए ओवर बी साइड है, ए ओवर बी साइड जो थी वो थी हमारे पास टेंजेंट थीटा, इसको हम लिखेंगे tangent theta whole square plus one, और हमारे पास जो दूसरी साइड है वो थी सी ओवर बी, और जो सी और बी की रेशो थी वो हमारे पास थी सीकेंट थीटा के इक्वल, तो इसको हम लिखेंगे सीकेंट थीटा होल स्क्वायर। तो स्टूडेंट्स इसको फर्दर हम लिख सकते हैं वन, वन को हम पहले लिख लेंगे, one plus tangent square theta equals to secant square theta. तो ये स्टूडेंट्स हमारे पास है जो हमारी सेकंड फंडामेंटल आइडेंटिटी है कि one plus tangent square theta is equals to secant square theta. So students ये हमने सेकंड फंडामेंटल आइडेंटिटी का प्रूफ कर लिया। चलिए हम स्टूडेंट्स नेक्स्ट आइडेंटिटी का प्रूफ करते हैं। उसके लिए हमारे पास जो सेकंड रिलेशन था उसको हम पिक करते हैं, वो हमारे पास था A square plus B square equals to C square. तो स्टूडेंट्स पहले हमने अपनी इस इक्वेशन को सी स्क्वायर से डिवाइड किया था, सेकंड पे हमने इसको बी स्क्वायर से डिवाइड किया था, नेक्स्ट जो है इसको हम दोनों साइड्स को ए स्क्वायर से डिवाइड करते हैं। So dividing both sides with a square. So a square से डिवाइड करने पे हमारे पास ये जो इक्वेशन है ये बनेगी a square over a square plus b square over a square equals to C square over a square. तो स्टूडेंट्स अगर हम लेफ्ट हैंड साइड की जो फर्स्ट टर्म है उसको देखें तो हमारे पास a square over a square है, सो ए स्क्वायर और ए स्क्वायर कैंसिल आउट होंगे तो हमारे पास जो रिमेनिंग टर्म आएगी वो आएगी वन प्लस नेक्स्ट जो है स्टूडेंट्स हमारे पास दोनों टर्म्स पे स्क्वायर है, सो हम इसको लिख सकते हैं b over a whole square और जो हमारे पास राइट साइड है वो हमारे पास स्टूडेंट्स बनेगी c over a whole square. तो स्टूडेंट्स अगर हम ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ में से देखें तो हमारे पास जो बी और ए साइड की रेशो थी वो हमारे पास थी कोटेंजेंट थीटा के इक्वल। सो इसको हम लिखेंगे one plus cotangent theta whole square. और स्टूडेंट्स हमारे पास जो सी और ए साइड की रेशो थी वो हमारे पास थी कोसीकेंट थीटा के इक्वल। सो इसको हम लिख सकते हैं कोसीकेंट थीटा और whole square. So students further हम इसको लिखेंगे one plus cotangent square theta is equals to cosecant square theta. तो स्टूडेंट्स ये हमने अपनी जो थर्ड फंडामेंटल आइडेंटिटी थी उसका प्रूफ कर लिया। सो, हमारे पास जो तीनों स्टूडेंट्स फंडामेंटल आइडेंटिटीज थी उनके हमने प्रूफ्स किए। और स्टूडेंट्स एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम इसमें याद रखेंगे कि हमारे पास जो साइन थीटा है अगर इसमें होल स्क्वायर है तो स्टूडेंट्स इसको हम इस तरह से साइन और जो स्क्वायर है इसको यहाँ पे भी लिख सकते हैं। तो साइन थीटा अगर ब्रैकेट के बाहर स्क्वायर है तो उसको हम साइन स्क्वायर थीटा के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। और इसी तरह से अगर हमारे पास कॉस थीटा होल स्क्वायर है तो इसको हम कॉस स्क्वायर थीटा के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। और स्टूडेंट्स लास्ट हमारे पास जो रेशियो थी टेंजेंट थीटा, हमारे पास जो टेंजेंट थीटा है अगर होल स्क्वायर होगा तो इसको हम टेंजेंट स्क्वायर थीटा के फॉर्म में भी लिख सकते हैं।
तो स्टूडेंट्स, आज हमने फंडामेंटल आइडेंटिटीज़ और उनके प्रूफ्स के बारे में सीखा। तो ये फंडामेंटल आइडेंटिटीज़ स्टूडेंट्स हमारे एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में हमारी मदद करेंगे। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद है आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा। तो नेक्स्ट स्टूडेंट्स हम मिलते हैं अगले लेक्चर में।